आज हम भागवत गीता के सोलवा अध्याय के 21st स्लोक से चर्चा करेंगे आप सब मेरे पीछे बोलेंगे तृविधं नरकस्ये दाम द्वारम नशनमात्मनाहा कामकृधसत धालो भास तस्माधत त्रयम्त जेग तस्माधत त्रयम्त जेगे there are three gates leading to this hell lust, anger and greed every sane man should give these up for they lead to the degradation of the soul the beginning of demoniac life is described herein one tries to satisfy his lust and when he cannot anger and greed arise a sane man who does not want to glide down to the species of demoniac life must try to give up these three enemies which can kill the self to such an extent that there will be no possibility of liberation from this material entanglement this is a very beautiful slogan here if you don't want to die then you have to die काम करना है हम देखते हैं वैशनवाचारिय के भजनों में वैशनवाचारिय बोलते हैं कि हमारे जैसा दीन कोई नहीं है हमारे जैसा पापी कोई नहीं है हमारे जैसा पतीत कोई नहीं है तो कभी-कभी हमें विचार आता है कि वैशनवाचारिय वो लोग तो इतने अलिवेट वो चाबलरी यूस करने के लिए वो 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 यूस करते हैं या शायद वो अच्छा से राइणिंग हो रहा हो, इसलिए यूस कर रहे है। एक्जागरेशन कर रहे हैं, क्या है इसके पीछे रीजन क्या है। क्योंकि हमें तो पता है कि ये जो वैष्णवाचारिय है वे तो बहुत प्योर डिवोटीज है, पाप का तो लेश भी उनमें नहीं है, फिर भी वो अपने आपको पतीत क्यों बोलते हैं, क्योंकि उनका स्टैंडर्ड ऑफ पाप अलग है, हमारे लिए पाप करना मतलब चार नियमों का पालन नहीं करना, मासाहार करना या जूट बोलना या भद्रस्त्री संग करना, ये सब हम पाप सोचते हैं, लेकिन ये इतने प्योर है कि उनके लिए पाप की परिभाशा ही कुछ और है, वो सोचते हैं पाप मतलब अगर एक सेकंड के लिए भी अगर हम भगवान को भूल गए, मतलब पाप, जिन्होंने ये पूरी सुष्टी की है, जो ये पूरी सुष्टी के अधिपती है, जो हमारे सर्वस्व है, ऐसे श्री भगवान को अगर हम एक सेकंड के लिए भी भूल जाते हैं, और भूलने के पाथ जो हम एक स्वास भी लेते हैं, वो पाप है, क्योंकि उनका स्टैंडर्ड इतना हाई है, तो इसलिए ऐसा नहीं है कि वो हमें इंप्रेस करने के लिए बोल रहे है, कि मोसम अपतित कोई नहीं है, वो एक्चली सोचते हैं ऐसा और मन में दुख करते हैं कि हम कैसे भूल गए भगवान को, उसका मतलब हमारे सामने बहुत हाई स्टैंडर्ड दिया हुआ है वैश्नवाचारियों ने, कि हम भी अगर भक्ती का उत्गम, स्थान, अल्टीमेट अगर हम अचीव करना चाहते हैं, मतलब हमारे जीवन में भी ऐसी स्थिति आनी चाहिए, जहां पर हम एक शन के लिए भी भगवान को ना भूले, माने सततम किर्टयंतो माम करें, कंटिनूज भगवान का स्मरन करें, अब कैसे करें कंटिनूज भगवान का स्मरन, तो उसका भी चेतने महाप्रभू ने बोल दिया शिक्षाष्टकम में, कि अगर आपको करना है, तो आप में कुछ qualities आपको develop करनी पड़ेगी, जैसे कि तरिनाद अपी सुनी चेना, तरोर अपी सही सुना, अमानी ना मान देना, किर्टनिय सदाहरी, करना है, तो आप में ये qualities आने है, तरिनाद अपी सुनी चेना, तरोर अपी सही सुना, अपने आपको रास्ते के घास से भी निम्न मानना, जैसे वरुक्ष में टॉलरेंस होती है, सहन शक्ति उतनी सहन शक्ति होना, अमानी ना मान देना, दूसरों से रेस्पेक्ट एक्सपेक्ट नहीं करना, और सबको रेस्पेक्ट देना, जो ऐसे भाव में है, वो ही भगवान का नाम सतत ले सकते हैं, अगर आप में ये qualities नहीं हैं, तो आप भगवान का नाम सतत नहीं ले पाओगे, क्योंकि किती सारी problems हैं आपके life में, आपको इस से जगडा है, इस से इरशा है, इस पे गुस्सा है, इस से ये है, ऐसे situation में कैसे लोगे भगवान का नाम, जिस दिन आपके पास कोई expectation है ही नहीं कि मुझे कोई मान दे, आपके पास कोई expectation है ही नहीं कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, अगर आपका mind clear है, तभी आप continuously भगवान का नाम ले सकते हो, उसका मतलब हमें जो ये अनर्थ है, उसे हमें बाहर निकाल के फेकना है, मैं बहुत बार ये example देती हूँ कि जब मचवारे मचलीों को नेट में पकड़ते हैं, बेच देते हैं, लेकिन जब अपने खाने के लिए वो मचलीों को पकड़ेंगे, तो एक-एक मचली को नेट में से निकाल के देखेंगे, ये अच्छी है, कैसी है, इसको लू ना लू उसी तरह से जब हम साधना करते हैं, जब करते हैं, सोला माला करते हैं, सब फॉलो करते हैं, भगवान के नेट में तो आ जाते हैं, लेकिन उसके बाद भगवान देखते हैं, इसमें काम है, क्रोध है, मोह है, लोब है, तो फिर नीचे फेक देते हैं, तो हम ये जो साधना का प्रोसेस कर रहे है उससे शायद गोलो कर विंदावन के ध्वार तक चले जाए लेकिन बाद में ध्वार पाल बोलेगा कि इसमें तो काम कुरोध की गंध आ रही है इसको निकालो बाहर उसका मतलब जब तक हम अनर्थ पे वर्क नहीं करेंगे तब तक हम नहीं जा सकते क्यों आता है कहां से उत्पन होता है कितने प्रकार के क्रोध है इस पर हमें study करना इस पर हमें work करना है जब हम भक्ती जीवन में आते हैं तब transformation आउटसाइड इंसाइड नहीं होना है, इंसाइड आउटसाइड होना है, भक्ति जीवन में जब आते हैं, बहुत जल्दी हो जाता है, पहले पैंशट पहनते थे, अब धूती कुर्ता पहनते हैं, पहले हम तिलक नहीं लगाते थे, अब लगाते हैं, पहले शायद कोई कीच स्टाइलिश सी हाथ में पकड़ लेते थे, अब शायद जब माला पकड़ लेते हैं, आउटसाइड तो बहुत बदल गये, इंसाइड, इंसाइड बदलना है, एक्चुली ट्रांस्फरमेशन ऐसा होना चाहिए, पहले इंसाइड होता है, फर इंसाइड इतना ज्यादा ट्रा लगता है, जैसे कभी कोई पोट होता है, अगर आप उसमें पानी भरो, अगर पोट में पूरा-पूरा पानी भर जाता है, तो फिर क्या होता है, पानी बहार में निकल जाता है, जब इंसाइड में इतना ट्रांस्फरमेशन आ जाता है, फिर हमारी बाहारी आदते, व्यव हार सब कुछ बदल जाता है, लेकिन हमारे किस्से में हमेशा उल्टा हो रहा है, बाहर में तो बहुत सारे ट्रांस्फरमेशन आ जा रहे है, बाहर में हम देखने में एकदम प्योर डिवोटी लगता है, लेकिन अंदर में अभी भी वही दुरगंध, कोई चेंज नहीं, अभी भी वही काम, वही क्रोध, अभी भी हम तच मी नॉट जैसे है, बस मुझे छूओ और मैं दिखाती हूँ मेरा गुस्सा, मुझे बस आप तच करो गलत जगा पे, मैं अपना रूप बताती हूँ, फिर क्या फाइदा हुआ, हम जो इतना सत्संग सुनते है, इतना भगवान की स्तुती करते है, आरती अटन करते है, जब करते हैं, लेकिन नो ट्रांस्फरमेशन, फिर क्या फाइदा हुआ, हमें अंदर में काम करना है, इस क्रोध पे हमें काम करना है, कुछ बोलते हैं, क्या काम करना है क्रोध पे, जब करो, भग भगवान को डेलीगेट नहीं कर सकते, खुछ चीज हमें भी करनी पड़ेगी, शर्वात थो कि मैं जै कुछ मड़ा आ आशिरवात देएगे तो मेरा शर्वाइब मेरा शर्व शर्वाद GU Bliss, विल मैं अभी कर दो जिस तरह से नेचर स्कॉल आप किसी को डेलिगेट नहीं कर सकते हैं, कि मुझे बाथरूम जाना है, जर आप मेरी तरफ से बाथरूम जाके आजाओ, ऐसे नहीं हो सकता है, बाथरूम तो आपको ही जाना पड़ेगा, गुसे पर काम तो आपको ही करना पड़ेगा, कोई और आ हमारे पस समय भी बहुत कम है, यह human life कैसा है, जिस तरह से अगर आप fridge खोलो, बरफ की ट्रे से एक दो बरफ निकालो, बाहर kitchen के platform में रख दो, क्या होगा, क्या होगा, melt हो जाएगा, क्या उसे रोक सकते हो, नहीं रोक सकते है, उस तरह से हमारी life भी टिक होते जा रही है, धीर धीरे-धीरे melting होते जारी है, हमें जल्दी करना है, इस अनर्तों पर हमें काम करना है, अब क्या करेंगे, step by step इसका एक process है, इस गुसे से हमें कैसे बाहर आना है, सबसे पहले तो हमें एक द्रिड निष्चे लेना है, कि हम अपने आप में बदलाव चाहते हैं, कभी-कभी ह कि इतने satisfied हैं, हम अपने आप में कोई बदलाव चाहते ही नहीं, आप में से यहां कितने लोग हैं, जो सोचते हैं, कि हां माताजी, मेरे स्वभाव में कुछ बदलाव आना चाहिए, अहां पर कितने लोग ऐसे सोचते हैं, कि मेरे आसपास के लोगों के स्वभाव में बदल आना चाहिए, तभी में खुश रह सकता हूँ, हम में आना चाहिए बदलाव, हाला कि हमारा actual nature ये है कि हमारे आस पास के लोग थोड़ा सा बदल जाए, तो सब ठीक हो जाए, लेकिन actually बदलना किसे है, हमें बदलना है, हमारे स्वभाव को हमें बदलना है, अब आप बोल सकते हो माता जी, स्वभाव तो कभी नहीं बदलता, आत्मा का जो स्वभाव होता है, वो तो बदलने सकता, वो तो शाश्वत है, लेकिन क्रोध कोई स्वभाव नहीं है, क्रोध आदत है, क्रोध स्वभाव नहीं है, क्रोध आदत है, आपको आदत हो गई है क्रोध करने की, अब इस क्रोध पर हमें वर्क करना है अब कुछ लोग सोचते हैं कि जब क्रोध आता है अगर हम क्रोध कर ले तो बात खतम हो जाती है लेकिन क्रोध कर लेने से बात खतम नहीं होती है सी जिस तरह से जब हम को बात्रूम लगती है हम बात्रूम जाते है तो बात्रूम करने के बाद क्या हो जाता है हम रिलाक्स हो जाते है जिस उसी तरह से जब हमें क्रोध आता है और हम क्रोध कर लेते हैं क्या उसके बाद में हम रिलाक्स हो जाते हैं नहीं रिलाक्स हो जाते ह अगर क्रोध करने से रिलाक्स हो जाते है फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन क्रोध करने के बाद भी हमें शांती नहीं मिलती है, हम सफर होते हैं, मेंटली बहुत ज़्यादा सफर होते हैं, उसका मतलब इसका solution कुछ और है, इसको सिर्फ क्रोध बाहर निकालने से ये बात खतम होने वाली नहीं है, अब आज के इस प्रवचन में हम दो चीज़ पर वर्क करेंगे, एक है कि क्रोध आता कहां से है, और क्रोध जब आता है तो हमें क्या करना चाहिए, और क्रोध कभी ना आये, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इस दो चीज़ पर हम वर तो अजिने बग्टेन ममन 20 , उसके लिए हम सुनके अटेंटिव लिस्निंग करेंगे उसके बाद में इसके बछी में बनाइगहिछ trackatingating करीन मतलब एक आशा करना कि हम मैं क्रोध कम कर सकती हूं गर यह पॉसिबल है और उसके बाद में एक गोल बनाएंगे और वो गोल कैसा होना चाहिए? टाइम के साथ में, टाइम ओरियंटेट होना चाहिए कि हाँ, by this time मैं मेरे क्रोध को कम करूंगा, हमारे प्रॉब्लम यह है कि हम हमेशा अंडर कंस्ट्रक्शन का बोड लगा के बैठे I don't mean this, but ऐसा हो गया, अब कितना साल जीवन में आप ऐसे बोलते रहेंगे I don't mean this, but ऐसा हो गया, why can't you control your emotion, क्यों ऐसा हर आपको लोगों के पास दाके clarify करना पड़ता है, कि मैं ऐसा नहीं करना चाहता था लेकिन ऐसा हो गया, कितना दिन, उसका मतलब somewhere we have to stop and we have to be mindful, क्रोध इसलिए आता है क्योंकि हम mindful नहीं है, mindful होना मतलब alert होना, समझना कि हा मुझे क्रोध आ रहा है, लेकिन हमारा problem यह है, जिस तरह से drunkard होते है अगर आप उनको बोलो कि आपने शराब बहुत ज्यादा पी के रखी हो बोलेंगे नहीं तो ठीक हूँ, उसी तरह से जो क्रोध कर है, सबसे पहले तो हमें यह करना है कि हमें accept करना है कि हा मुझे क्रोध आता है, यह मुझे में problem है और मैं इसको ठीक करना चाहता, तो यह first step है कि being mindful, आप accept करो कि आपको क्रोध आता है, क्रोध को ठीक करने की बस दो चीज़ है, mindful and skillful, आप जो बोलते हो, करते हो, आप skillful रह हो वचनों से and mindful रहो आपके मन से, यह दो चीज़ अगर आप करेंगे तो आप क्रोध को नियंतरन कर सकते हो, अब क्रोध जब होता है तब हमें एक पीडा सी होती है, कोई भी ऐसा नहीं है जो बोल सकता है कि मुझे क्रोध आता है तो अच्छा लगता है, क्रोध होने से पी क्या करना है, the first step, जैसे अभी क्रोध आ गया, उसका मतलब आप सफर कर रहे हो, तो सबसे पहले क्या करना है, आपकी सफरिंग को बंद करना है, लेकिन हम नहीं करते हैं, हम उसके विप्रीत करते हैं, सबस अगर आपके घर में आग लग गई, दीपक प्रभू, घर में आग लग गई, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, हाँ, ऐसा तो कोई नहीं नहीं यहाँ पर जो घर में आग लग गई, तो सबसे पहले नेवर्स के पास जाएंगे, आपको पता है, मेरे घर में आग लग गई, कभी नहीं लगी थी, पहली बार मेरे घर में आग लगी, ऐसा आ पानी डालना है उसका मतलब के और पानीडालना है कोई ऐसा है, कि जब घर में आग लग जाए, तो बैट के अनलाइज करेगा, कि भाईया, आग लगी कैसे, पहले पानी डालो, उसके बाद आपको जो करना है, करो, उसका मतलब जब करोद आता है, सबसे पहले हमें क्या करना है, करोद को शान्त, उस मोमेंट हमें उसको पहले उसके बाद ये सारे स्टेप शुरू करना है, एनलाइस करना, क्यों आया, कहां से आया, कैसे आया, लेकिन सबसे पहले उसको शान्त करना है, लेकिन हम क्या करते हैं गलती, जब क्रोध आता है, तब हम सबसे पहले क्या कर देते हैं, दूसरों को उसके बारे में बताते हैं, उ को फोन लगाँ उस इंसिडेंट को बार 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 सब को बताओ इस ने मेरे साथ ऐसे किया Das क्या उससे कोई अफायदा होगा नहीं होगा कुछ लोग बोलते नहीं होटा है उसके बारे में छूप रहly तो क्या करेंगे आप चुहा मर गया तो चुहे को घर से बाहर फेक देंगे लेकिन ऐसा तो कोई नहीं करता ना कि घर में हौल में चुहा मर गया है समेल आ रहे है तो बेड्रूम में रख दो अचा बेड्रूम में समेल आ रहे है तो पलंगे नीचे रख दो पलंगे नीचे आ तो हम उसको गोडाउन में रख देते हैं, या तो उसके बारे में सोचते रहते हैं, या तो सोचते हैं कि पीछे रख दो, इसके बारे में फिर से मैं अनलाइस करूँगा, उसको हम टाइम नहीं देते हैं, फिर दूसरे काम में लग जाते हैं, तीसरे काम में लग जाते हैं, और थोड़े दिन के बाद उसमें से बास आ जाती है, उसका मतलब जब करोध आता है, तो क्या करना है, उसको ऐसा नहीं है कि सहन करके भूल जाना है, उस पर बैठना तो है, बट अट पहले उसको शांत करना है, जिस तरह से अगर कोई छोटा सा बच्चा रोता हुआ आपके पास आता है, रो रहा है, लग गया, उसको कुछ भी हुआ, सबसे पहले आप क्या बोलोगे, क्या हुआ, सबसे पहले बोलोगे, पहले तुम रोना बंद करो, पानी पियो, रोते रोते बोलोगे, तो मुझे समझ में भी नहीं आयागा, तुम क्या बोल रहे हो, किसने मारा, करेक्ट, सबसे पहले बच्चे को शांत करते हैं, पानी पिलाते हैं, उसके बाद में पुछते हैं, अब बताओ किसने मारा, क्या हुआ तुमको, उसी तरह से पहले हम क्रोध को शांत करेंगे, उसके बाद में उस पर अनलाइजिंग शुरू करेंगे, तो क्रोध को शांत करे है कैसे, at that particular moment, इस प्रभुजी ने कुछ बोल धिया, मुझे बहुत ही घुसा आरहा है उनके ऊपर में, अब मुझे immediately क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, बस बीर्थिंग करना है, इस एक जाइआ बने बीर्थिंगक करना है, अबने जाइस नहीं के थे, Hare Krishna, Hare Krishna करने लोगो, चांटिं करने लोगो, भगवान को प्रेकरे, नहीं, उस ताएम पर आप जो भी करोगे, ईवन उस ताइम पर आप प्रे भी करोगे ना भगवान को, तो आपकी प्रेयर भी सारी गलत ही होगी, अगर आपका पति पत्नी का जगड़ा हो गया, प्लीस चेंज मैं वाइफ्स नेचर, उस टाइम आप ऐसा नहीं बोलोगे कि चेंज माई नेचर, और बोलोगे चेंज माई वाइफ्स, आपका पूरा तरीका यह सोचने का गलत होगा उसका मतलब उस टाइम पर आपको प्रे करना नहीं चाहिए, गुस्से में आप प्रे करना है, you just have to breathe in and breathe out, बस, और समझो कि मुझे गुस्सा आरा है, मुझे गुस्सा आरा है, समझो कि yes I am getting angry, if you become alert, आपको गुस्सा आई गाही नहीं, इस बार जब आपको गुस्सा आया आप एक बर एक करके देखो, कि जब तक गुस्सा शांत नहीं होगा, मैं ब्रीफिंग बं नहीं होता है, that is the first step, पहले आप गुस्सा को थंडा करो, उसके बाद में introspection करो, analyze करो, क्यो हुआ था, क्या हुआ था, और जो गुस्से के कारण है, उसे पोस्पॉन मत करो, जब लेट करते हो, तो चीज ज्यादा इंट्रेस्ट के साथ में बढ़ जाती है, उसको तभी का तभी सॉट आउट करना है, after you cool down, the moment you cool down हो जाते हो, आपको चीजे clearly दिखाए पड़ती है, जब आप लाल चश्मा पहनते हो, आपको सब कुछ लाल दिखाए देगा, जब ब्लू चश्मा पहनोगे, सब कुछ ब्लू, गुस्सों में रहोगे, सब कुछ आपको गलत ही लग तो यह गुस्से को कंट्रोल करने के लिए थोड़े steps है, mindful breathing करिए, analyze करिए, गुस्सा आपका अपना है, वो कहीं और से तो शुष्टी नहीं हुआ है, उसका मतलब उस गुस्से को care की जरूरत है, पहले तो accept करो कि हाँ आप मेरी शुष्टी हो, आप मुझसे आए हो, अब म गुस्से को प्रदर्शन करते है, किसी-किसी का गुस्सा नाना पाटे कर गुस्सा है, नाना पाटे कर जानते हैं, हिंदी फिल्मों के एक अक्टर, बहुत जबर्दस चिलाते हैं, कुछ भी बात करते हैं, तो चिला-चिला के बात करते हैं, कुछ लोगों का गुस्सा ऐसा पर रोना आजाएगा, रोते रोते, जो लोग रोते हैं, मतलब वो लोग बहुत सेहन करते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, वो उनका तरीका है गुसा एक्सप्रेंट करने का, कुछ रो के करते हैं, कुछ चिला के करते हैं, कुछ का गुसा बहुत जाद है, बाते करने शुरू कर दे यससे भी मस्त गोलें से इसे पहलें से कंटिनीूज बोलेंगे आप अपर बाबा बंध करो बस हो गया काफी है कुछ लोग बिल्कुल चुप हो जाएंगे गुसा मतलब, बिल्कुल कुछ भी नहीं बोलेंगे, बस एकदम मूँ के अंदर में, लेकिन अंदर में इतना कुछ भरा हुआ है, वो अंदर से सफर कर रहे हैं, कुछ लोग गुसा में बहुत ज़ाता खाने लगते हैं, खाते टाइप के गुसे हैं, इसी में, हम जब गुसा करते हैं, हम सिर्फ उसका एक्स्टरनल रूप देखते हैं, बट एक्चली अंदरलाइंग उसके बहुत सारे कारण होते हैं, हम लोग को गुसा इसे लिए आता है, क्योंकि हम जब गुसा करने वाले परसन को देखते हैं, नि एक तो होता है कि immediate cause, इस person के बज़े से आया, एक तो होता है कि karmic cause, जैसे पुर्वा में आपने कुछ कर्म किया होगा, और एक होता है ultimate cause, नहीं कृष्ण का sanction, भगवान की इच्छा, लेकिन हम इसलिए गुस्सा आजाते हैं, क्योंकि ना हम ultimate cause देखते हैं, ना हम karmic cause देते हैं, हम सिर्फ immediate cause देखते हैं, इसके बज़े से मुझे गुस्सा आया है, लेकिन जब हम broader vision से देखेंगे, तो हमको गुस्सा नहीं आएगा, जब हम सोचेंगे कि हम आत्मा है, कि मेरे पूर्वा के कर्म के अनुसार है, अगर ये मेरे साथ हुआया तो इसमें भगवान की sanction है, अगर हमारा vision हम बढ़ा दे, तो फिर हमें गुस्सा नहीं आएगा, अब कोई बोलेगा माताजी मैं क्यूं अपना vision बढ़ाओ, मुझे क्या जरूरत है, मैं तो सिर्फ immediate cause पर ही focus करूँगी, लेकिन अगर गोलो कर विंदावन तुमको जाना है, तो फिर इस चीज़ पर तुमें ही work करना है, सामने वाले को कोई interest नहीं है गोलो कर विंदावन जाने के लिए, जाना तुमको है, अगर तुमको जाना है तो तुमें इस चीज़ों पर काम करना पड़ेगा, तुम्हें इस पर work out करना पड़ेगा हमारी भक्ती जीवन का सार ये है कि हम भगवान के फेवरेट बनना चाहते है सबको यही है ना हम सब भगवान के फेवरेट बनना चाहते है और भगवान तो भगवत गिता में बता चुके है कि उनका फेवरेट कौन है भगवान 12.18 भक्ति योग में बताते हैं समर शत्रो चा मित्रे चा जो शत्रू के साथ मित्र के साथ समान भाव से रह सकता है वो मेरा प्रिय है भगवान बता रहे है जो सुख में दुख में समर हो विंटर हो शत्रू हो दोस्त हो सब के साथ जो समान भाव से रहता है वो मेरा प्रिय है भगवान बता रहे है और हम भगवान के प्रिय बनना चाहते है श्रीमत भगवाद गीता के 6th chapter 9th स्लोका में भी यही बात बताते है भगवान की जो भक्ती में advanced है वो लोग हर स्थिती में समान भाव से रहते है अगर हम भगवान से प्यार करते हैं आप जब किसी को प्यार करते हो तो वो जो गुन आप में देखना चाहते है आप वो गुन अपने आप में डेवलप करना चाहते हैं हम भगवान को प्यार करते हैं और भगवान ने बता दिया कि मुझे तो ऐसे लोग प्रिया है बस हमें ऐसे बनना है हर सिचुएशन में अपने आपको हमें समर रखना है गुस्सा जब आता है तब हम देखने में भी बहुत भयानक बन जाते हैं जब एंशेंट ग्रीक पीपल जो राज महल में वगरा काम करते थे जो राजा के सर्वेंट्स उनका एक सिस्टम था वो जहां भी जो भी उनका यूनिफॉर्म होता था उसके साथ में वो आइना रखते थे तो सब्वोज अगर राजा उनको कभी बुलाए कुछ काम पे तो पहले वो अपना आइना से नोट क्यों कि जब आप गुस्यवा करते हो सिकाम करते समय तो गुसा किसी को साथ कुछ अर्गुमेंट हो जाएगा कुछ भी हो जाएगा तो आपका फेस भी बहुत भयाना हो जाता है तो देजुच चेक सेंसल्व की आरवी प्रेजिम टेपल, आरवी ओके प्लेजंट यह जो आपने गुस्सा किया है, वो सारे सेवा में भी रिफ्लेक्ट होता है, उसका poison हर जगे carry forward होता है, गुस्से से आपके शरीर में भी बहुत सारे hormonal changes आजाते हैं, बहुत सालों पहले मैंने एक article पड़ा था कैसे एक लेडी अपने पती के साथ में कुछ बात पे गुस्स हो गया, दोनों का fighting हो गया, उसके बाद में बच्चे को breast milk पिला रही थी, बच्चा मर गया, क्योंकि उसको इतना ज्यादा गुस्सा आगया कि उसका breast milk था वो poisonous हो गया, out of so much anger, तो कितनी सारी चीज कर देती है गुस्सा हमारे साथ, see, तो उसके उस गुस्से को मन में लेके फिर हम चांटिंग करे, स्थुति करे, कोई लाब नहीं है, पहले हम उस गुस्से पर हमें work करना है, गुस्से को change करना है या convert करना है, जिसे कभी कुछ लोग मुझे बोलते है कि माता जी, इस परसन के उपर मेरा गुस्सा नहीं है, लेकिन मुझे इस परसन के उपर प्यार भी नहीं है, it's just that मैं neutral हूँ और मैं इस परसन के साथ डील नहीं करना चाहते हूँ, ये बहुत बड़ा चीटिंग है, या तो आपको उसके उपर गुस्सा है, या तो आपको उसके उपर प्यार है, ना गुस्सा ना प्यार हो ही नहीं सकता, क्योंकि अगर आपने एक बार क मुझे इस परसन के साथ ना गुस्सा है ना प्यार है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, उसका मतलब गुस्सा अभी भी है, एदर ये एनर्जी को कनवर्ट करना है, मुझे गुसे को प्यार में, या तो प्यार गुस्सा में कनवर्ट होता है, या तो गुस्सा प्यार में कनवर् अगर उस परसन को मेरी कभी कुछ जरूरत पड़ी तो मैं मदद करने के लिए तैयार हूँ लेकिन मैं उसके साथ डील नहीं करना चाहता है ऐसा कैसे हो सकता है कि अगर आप किसी परसन के साथ कोई रिलेशन ना रखो और फिर उस परसन को कभी आपकी जरूरत पड़ी तो आपके पास क्यों आएगा आप कोई एंबुलेंस तो नहीं हो आप फायर ब्रिगेट भी नहीं हो कि आपके पास आएगा उसका मतलब अभी भी आपको उसके लिए हेट है, so what we have to do is just like organic farmers क्या करते है, garbage जो होता है, waste होता है, उसको manure बना देते है, fertilizers बना देते है, उसी तरह से हमारे negative भाव को भी हमें positive भाव में create करना है, actually problem हमें सिर्फ एक दो लोगों के साथ ही होता है, पूरी दुनिया के साथ problem किसी को नहीं होता है, कभी-कभी मुझे कुछ लोग बोलते है, माताजी मेरा nature तो बहुत अच्छा है, मुझे तो problem नहीं है, इस दुनिया में मुझे सिर्फ एक परसन से problem है, वो एक परसन के सिवा खराब नहीं होता है, लेकिन क्या वो एक दो परसन के साथ रिष्टा खराब करना इतना important है, कि आप भगवान के फेवरेट लिस्टे निकल जाओ, इस इस दाट इंपोर्टन फर यू, वो आप डिसाइड करो, आप क्या करना चाहते हो, अगर आप भगवान का फेवरेट ब दिया था बच्चों को, बोला कि आप उठो, देखो क्लास्रूम में, आपको कितने बच्चों के साथ प्रॉबलम है, या आपको पसंद नहीं है, या you're not friends with, तो सब बच्चों ने काउंटिंग कर लिया कि किसी को एक बच्चे के साथ, किसी को दो, किसी को साथ, किसी को साथ प्रॉबलम है, उतने बच्चों के साथ में, उतने बच्चों के साथ में आपको प्रॉबलम है, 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 उतने बच्चों के वो बैक को अपने साथ में लेके गूम रहे हैं एक दिन नहीं लगा, दूसरा दिन प्रोबल्म नहीं लगा, तीसरा दिन से इरिटेशन होने लगा, फोर्त दे से शमयल लगा, सढ नहीं लगा, फिफ्ट दे से तो इतना है लगने लगा, सेवंथ दे पर बच्चे बोले, लारे यह सड़ी हुए इसको आप काईड़ी कुछ सोलुशन करें तो टीचर ने बोला जस लाइक आट आप जो नेगेटिव भाव दूसरों के लिए करते हो इट बिकमस अबर्डन उन्यू आफर सम थाइम क्लीन इट आप उसको निकाल दो हम सोचते कि नहीं अगर उस थिंकिंग को अगर मैंने मेरे मन में रख दिया तो क्या हो गया क्या हो गया वो सड़ जाएगा फिर वो स्मेल आएगा आप सोचते हो भक्ती में भाव क्यों नहीं आता चांटिंग में भाव क्यों नहीं आता कैसे आएगा सड़े हुए आलू की बैग जो आप लेके घूम रहे हो ना सब जगे तो फिर कैसे भाव आएगा चांटिंग में कैसे जो भी नेगटिव भाव किसी के लिए होते है उसको निकाल के बाहर फेक देने चाहिए फिर क्या होगा you'll feel so light लगेगा ना light लगेगा तो कभी भी किसी के साथ भी कुछ खटपट हो जो हो साथ ही साथ उसे सॉट आउट कर देनी चाहिए डिवोटी कम्यूटी में हम डिवोटी है इस है कितने कम एक्चली यह जू के सामने होडिंग लगा देते है टाइगर एंडेंजर्ड है यह एंडेंजर्ड है मैं तो बोलती हूँ डिवोटी एंडेंजर्ड स्पीशीज है कहां है डिवोटी करोडों लोगों के पॉपुलेशन में शायद एक परसंड भी नहीं होगे जो भक्त है और उसमें भी सही संप्रदाय में भक्त है और सही माइने में सही ओर्गनाजेशन में सही मार्ग में कितने लोग है उसका मतलब हम लोग कितने कम है और हम डिवोटी कम्यूनिटी में ही खटपट होगा और एक दुसरे का साथ नहीं लेने चाहेंगे तो कैसे भक्ती जीवन में हम आगे बढ़ेंगे तो इमीडियेटली अगर ऐसी कुछ खटपट होती है तो हमें क्या करना है उसको इमीडियेटली सॉट आउट कर लेनी चाहिए किसी के उपर में भी द्वेश की भावना को डेवलप नहीं करनी चाहिए अब हम आते हैं कि गुस्सा आता कहां से है इसकी कोई मूल कारण तो होगी न जिस तरह से अगर किसी को शरीर में कोई बॉइल हो जाता है कोई एकन या पिंपल आता है उसके पीछे कोई कारण होता है आपको डॉक्टर ब्लड रिपोर्ट निकालने के लिए बोलते हैं शायद आपके ब्लड में कोई प्रॉबलम होगा उपर उपर से सोफरमाइसिन या आईस लगाने से ठीक नहीं होता है उसी तरह से अगर हम गुस्सा आता है जो सच्चा ही है रियाल्टी है हमारी जीवन के हम उसे अक्सप नहीं करते है इसलिए हमें गुस्सा आ जाता है एक बार एक मुस्लिम लेडी थी एक साइकेटरिस के पास गई साइकेटरिस के पास लोग क्यों जाते है थोड़ा सा डिसकेशन करेंगे तो थोड़ा सा मेंटली लाइट फील होगा अब ये लेडी एक बच्चे को लेके गई उसके छोटे बेटे को लेके गई जैसे ही साइकेटरिस के ओफिस में गई ये बच्चा बहुत शैतान फ्लावर वास गिरा दे रहा है चेर को उलड कर दे रहा है विंडो ये कर दिया कुछ नीचे फेक दिया इतना शैतानी कर रहा है साइकेटरिस समझ गया इसी के लिए आई होगी बिचारी इतना बच्चा इतना हाइपर आक्टिव है शायद तो इमिडेटली साइकेटरिस बोने लगा अच्छा अच्छा देखे माडम ऐसा है ना वी केनोट रहाव पर्मनेंट इन पर्मनेंसी इन लाइफ कभी ने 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 मैं उसके लिए भी नहीं आई हूं कॉंसलिंग के लिए मेरे बड़ा बेटा कैंसर में मर गया यह सेकेंड वाला है यह थोड़ा सा हाइपर अक्टिव है मेरा प्रॉब्लम तो मेरा तीसरा बेटा है इस साइकेटरिस ने पुछा आपका प्रॉब्लम क्या है तीसरा बेटे का पताब प्रॉब्लम यह है कि बड़ा बेटा कैंसर में मर गया यह दूसरा वाला थोड़ा सा hyperactive जैसा मतलब little bit mentally यह है तीसरे बेटे में कोई problem नहीं है healthy, fit and fine है education में भी अच्छा है, class में भी first जाता है obedient भी है, swabhav, shant भी है, मेरी चिंता यह है, अगर वो भी कभी बिगड गया तो अगर उसकी भी कभी health खराब हो गई तो बस यह मेरा tension है, इसके लिए आप मुझे counseling करिये, अब imagine वो तो problem है ही नहीं जो problem नहीं है उसको उसकी tension है, जो problem है उसकी नहीं sometime it's just that non-acceptance of situation, हम situation को as it is accept नहीं कर पाते इसलिए हमें गुसा आ जाता है कभी-कभी गुसा का कारण या misunderstanding का कारण ये भी हो सकता है non-communication एक दूसरे के बीच में अगर communication सही नहीं हो तो फिर misunderstanding क्रियेट होती है उससे भी गुसा का कभी-कभी आप शायद एक दूसरे को समझ ही नहीं पाए, इसलिए भी आपको गुसा see एक husband husband and wife थे 25 years married wife का nature बहुत अच्छा husband थोड़ा सा गुसा वाला अब wife हर चीज sacrifice कर देती थी अब ये लोग जो है, रोज मौनिंग breakfast में cake खाते थे wife बहुत अच्छा बेक कर लेती थी अब आप कितने भी अच्छा बेक करो, cake के ऊपर का पोशन थोड़ा सौफ होता है नीचे का पोशन थोड़ा सा हाड होता है अब नीचे का पोशन थोड़ा सा हाड होता था तो वाइफ सोचती थी कि husband को क्यों दो हाड वाला पोशन वो हमेशा sacrifice कर देती थी उपर का soft पोशन जो है husband को देती थी और वो हमेशा नीचे का hard portion लेती थी ऐसे 25 साल से वो sacrifice कर रही थी एक दिन उसका दिला है कि मैं इतने साल से sacrifice कर रही हूं कभी मुझे भी soft वाला portion खाना है तो इस दिन उसने क्या किया breakfast में hard वाला portion husband को दे दिया soft वाला portion उसने ले लिया अब जैसे ही husband ने वो केक टच किया hard वाला तो वो immediately बोला कि अरे बाप रहे 25 साल से मैं sacrifice कर रहा हूं मुझे hard portion बहुत पसंद है लेकिन हमेशा तुम hard portion लेती थी मुझे soft वाला देती थी 25 साल के बाद today you have finally given me what I wanted अब बीवी सोच रही 25 से मैं sacrifice कर रही हूं husband सोच रहे 25 साल से वो sacrifice कर रही है अब problem क्या था सिफ कम्यूनिकेशन अगर वो पूछ लेती कि तुमको hard वाला portion चाहिए या तुम्हें soft वाला केक चाहिए तो sort out हो जाता था आधा से ज़्यादा problem हमारे होते क्योंकि हम कम्यूनिकेशन नहीं करते कि हमको क्या चाहिए दो बच्चे जगड रहे थे एक और इंज के लिए दो बच्चे जगड रहे थे एक और इंज के लिए अब उसका solution क्या होगा मुझे बताईए क्या solution है हाँ is it what you feel is it justified अगर अधादा दे ये solution ठीक है how many of you feel that it is a right decision अधादा देना ऐसे ही किया हमने भी अधादा दे दिया अब क्या हुआ जब आधादा दे दिया तो एक बच्चे ने क्या किया अंदर का जो औरेंज था वो खा लिया और स्किन बाहर फेक दिया दूसरी बच्चे ने क्या की किया पूआ अंदर का औरेंज फेक दिया और स्किन रख लिया बोला तुमने ऐसा क्यू क्या बॉला अऔर मुझे उरेंज खाना यह नहीता मुझे सिप स्किन चाहिए था मैं तो कोई भी ऐस लोशन बनाना चाहरा था और एक लड़का बोला मुझे क्या कmernा सकी का मैं तो अंदर का अरेंज कहा ह्या था अब प्रोब्लम क्या हशुआ था तो इसको पूरा जुची केशन आप पूरा फ्री और प्रास धीजन में जाता था तो इसको पूरा स्कीन मिल जाता था उसमें बहुत सारी स्टोरी जाती थी, जब हम छोटे थे, हम उसको पढ़ते थे, उसमें एक बहुत अची कहानी, मुझे अभी भी याद है, बच्पन में मैंने सुनी थी, कैसे ना, एक घर में चार बेटी और एक बेटा होता है उनको, तो अब बेटा एक ही है, तो बहुत ज अब जब इसको ट्राइ करके देखते है, तो पैंट बहुत जादा लूज है, तो अब मा जो है, बोलती है कि चलो कोई नहीं, मैं इसको ठीक कर दूंगी, फोल्ड करके रख देती है, और बेटी लोग थोड़ी सी नाराज नाराज सो जाती है, कि अरे उसके लिए इतना कु अब उसको जब यह लूज हो रहा था चलो मैं इसको ठीक कर देती हूं, तो जो क्या कर देती है, पैंट फोड़ास काटके बिए उसको चिछ कर देती है, अब थोड़ा एक घंडे के बाद मैं सेकेंड सिस्चर उठती है, बोलती है, और फाइटिंग हो गया, हो गया, जोभ अब दोसरे दिन सुबे जब उसको कोलेज जाना था था पैंट था यह नहीं बर्मोडा बन गया था क्या हो गया? Non-communication, non-communication आदह से ज़ादा प्रोब्लम जीवन में आते है विकोस फ्नाट कम्यूनिकेटिंग, not accepting situation, not communicating properly and the other problem हमें गुसा आता है is because of our ego, है न, I think 90% of the cause गुस्सा आता है, ego, कि मुझे ये चीज ऐसी चाहिए, उसको ऐसी ही होनी चाहिए, अगर वो ऐसी नहीं होती है, तो हमें गुस्सा आ जाता है, ego भी दो टाइप के है, एक है कि, where you have a pride, see, pride is different, जहां पे, you think special about yourself, मैं बहुत इंपॉर्टन परसन हूँ, और मेरे विशिस के सामने, मेरे लवड वन की जो विशिस है, वो इतने इंपॉर्टन नहीं है, मेरी विश फुल्फिल होनी चाहिए, और दूसरा टाइप ओफ एगो ऐसा है, कि, you are very rigid about your likes and dislikes, वो भी एक एगो है, जैसे कभी-कभी आप आर्ग्यो कर सकते हो, कि नहीं, नहीं, मेरा ऐसा कोई इगो नहीं, जैसे कुछ लोग होते हैं, जैसे कुछ लोग होते हैं, they can't take advice, किसी को कोई suggestion नहीं ले सकते हैं, जैसे उनकी एक feeling होते हैं, कि I know everything, तो इसके वज़े से भी anger आजाता है, right? Because they just want things as they want, उनको ऐसी ही चीज चाहिए, ऐसी ही इसी तरह से ही उसको करनी चाहिए, और even अगर वो सामने humble भी दिखाएं आपको, लेकिन अंदर में उनकी likes and dislikes बहुत strong होती है, यही खाऊंगा, इधर ही बैठूंगा, ऐसे ही करूंगा यह चीज, मैं perfectionist हूँ, वो भी एक type of ego है, humility मतलब हर चीज में flexible, कोई भी चीज में कैसे भी अपने आपको adjust करने के लिए तयार रहना, तो यह भी एक कारण है जिसके वज़े से हमें गुसा आता है, तो non acceptance एक कारण है, non communication एक कारण है, ego है, conditioning, conditioning भी एक कारण है जिसके वज़े से हमें गुसा आता है, कभी-कभी हम कंडिशन हो जाते हैं to behave in a certain way see, एक zoo में एक young bear का जनम हुआ तो जब छोटा सा bear का जनम हुआ तो they made a 10 by 10 cage उस bear के लिए तो 10 by 10 cage में वो bear घूमता था अब जैसे जैसे वो bear बड़ा होता हुआ चला गया उतना space उसके लिए इनफ नहीं है तो they shifted him to a bigger cage which was like 40 by 40 लेकिन अब इसको 10 by 10 walking करने में इतना condition हो गया था कि जब 40 by 40 के cage में उसको डाला फिर भी वो 10 by 10 ही walk करता रहता था because he was conditioned to only that much space कभी-कभी हमारी conditioning इतनी strong है कि we are used to working, thinking, judging in a particular way, right? sometimes anger इसलिए भी होता है because of wrong assumptions sometimes the other person doesn't mean that at all कभी-कभी आप गलत assumption कर लेते हो इसलिए आप गुसा हो जाते हो शाइद उस person का ऐसा कोई meaning है ही नहीं लेकिन हम गलत सोचते हैं हम judgmental हो जाते हैं हम बहुत जल्दी लोगों को judge करते हैं अगर आज आपको कोई डिवोटी दिग गया कोई होटल से बाहर आ रहा हो या कोई पब से immediately आप judgmental हो जाओ हरी इस तो devotee है यहां से क्यों अरे भई इसके पीछे बहुत सारी रीजन हो शाइद वहां पर book distribution करने गया हो तो शाइद उसके कोई दोस वहां पर चला गया जिसको वह लेने के लिए but the problem is that हम हर चीज फेस वाल्यू पर जजज करना शुर कर देते कोई हमें कैसा देखे immediately हां इसका मतलब यह है we give the conclusion judgment over finished हमें पता भी नहीं है we make so many assumptions right but हम तो पूर्ण नहीं है हमारी senses भी limited है तो हमें बहुत careful होना चाहिए हम क्या assume कर रहे है हम किस basis पे किसको judge कर रहे शायद हमें पूरा पूरा picture भी पता नहीं है तो these are so many such reasons जिसके बज़े से हमें गुसा आता है right अब हम क्या करना है इस reasons पे हमें work करना है कभी-कभी गुसा इसलिए भी आता है क्योंकि हमारा over expectation होता है right over expectation होता है wrong expectation होता है rather wrong expectation होता है see अगर आप कोई mango के जाड के नीचे खड़े रहो और आप सोचो कि lemon आएगा, lemon आएगा तो lemon नहीं आएगा mango से mango ही आएगा sometimes you have over expectations or wrong expectations from your partner यह भी हो सकती है sometimes you expect कि आपके husband इसी तरह से behave करने चाहिए or sometimes you expect your wife should behave in this way it may not be possible सबका अपना अपना नीचर है सबका अलग-अलग है बहुत सारे husband लोग कंपलें होता है मेरी बीवी को पता है मुझे बिंडी के सबजी बशन ने और भी रहे बीवी शेमस अड्रस्टेटन और भी उसका दिल कहाने के लिए बिंडी सब्सक्राइब आपके रहे the kind of expectations you keep on people कि लिए यह वहना चाहिए इसको ऐसे ही बीव करना चाहिए तो यह नहीं हो सकता है तो यह नहीं हो सकता है He cannot sing a song for you or get a rose for you or compose a poetry. But our expectations are wrong because we are inspired by different other things that we show in the media and we get angry about why we are not doing that. So these are the things that we can get angry. Now what is the solution? We know the types of angry, we know the reason we know the reason we know the solution. What is the solution? What is the solution? See, sometimes I tell someone about this. Mother, don't compare with you. Don't say the example of Prabhupada. Don't say all these. They are pure devotee. At our level, you don't know what happened that day. This is the start of it. If you are in that situation, Mother, possibly not. Don't worry about that situation. No, that's not. Every person's degrees are different. Every person's reaction is different. See, at one house, a mother made idli chutney. She had four daughters. Now she made idli chutney, put it on the dining table. Now she forgot to give salt in the chutney. What was the reaction of the big child? What was the reaction? As she saw, she didn't have salt in the chutney. She put the plate on the plate. This is her degree of reaction. She got disgust. The second child, when she saw that she didn't have salt in the chutney, she said, she didn't have salt. Next time, be careful. The third child thought that she didn't have salt in the kitchen. Don't put salt in the kitchen. Don't put salt in the kitchen. What was the need for that issue? The fourth child, what is that game that kids play? PUBG? Yes. The fourth child was playing PUBG. Now he played PUBG. He didn't know that he didn't have salt in the chutney. He ate it. He ate it. He ate it. Now, the four of different reactions are, right? There is one situation. How many reactions are different? It's different. It can happen. It's not that every situation should happen. It's just on you that you can give a reaction. One husband and wife was married. So her husband was very strict. He was very angry. He told me something like a workshops, He said, Look, this work should not happen. It should not happen. That work should not happen. First he would do this work. That it should not be said They will bite or kill or whatever. Then he is behind him. Now, the question is, Please please do not happen. It should be done this now. Let not happen. This should not happen today. But not happen here. Then he came to a party. He told him to their friends. My husband used to torture. My husband used to arrest. He has an issue. It is very scared. It can make me feel like he should come. My head of time was shivering. हो जाती हे घर में, उसके एक फ्रेंड थोड़ी समार्ट थी, जो ठीक है, इस बार अगर यज बोलता है, नहीं तो, तो तुम पूछ लो कि नहीं तो क्या, बूछ की देखो, पता तो चले कि क्या, नहीं तंड़पानी सिनालोंगा। नहीं तो नहीं तो धंकी देरा था लेकिन है विछरा बहुत सवाफ खोह बाइन सेंवाइन। फ्रेमी थे लिवी अज्यान है कि गवी अवीडाराक्स ते रिखेंट आफ़ी नहीं वहादा रहा है। अब what are the solutions for this? ये जो अंगर आता है हमी क्या करना है? सबसे पहले तो mindful, जो मैं आपको पहले step बता चुकी हूँ, कि बी माइंफुल, ब्रीटिंग करो, अलर्ट हो जाओ, कि हां मुझे गुसा आरा है, कि मुझे इस परसन पर गुसा आरा है, try to be alert and conscious about it. watch your thoughts, watch your things, second thing you can do is revisit the event, जब आपका उसा थंडा हो जाए, तब आप उस event को फिर से सोचो, कि क्या हुआ था, ऐसा क्यू हुआ, किसका गल्ती है, उसको अनलाइस करो, दूसरा point है कि, try to have a broader vision, समझो कि हर चीज का immediate cause होता है, karmic cause होता है and ultimate cause होता है, और जो भक्त है, वो हर चीज म भगवान के हाथ को देखता है, तब इसलिए उसको कुईसी चीज में घुसा नहीं आता है, जिसे में बहुत बार बताती हूँ कि, अगर आप किसी animal, किसी कुत्य के सामने, अगर आप बोन रख दो, तो कुत्ता क्या करता है, वो बोन को खा के चला जाता है, लेकिन वो ही अ किसका हाथ है, वो उसी को देखता है, हर चीज जो मेरे साथ मेरे जीवन में होती है, उसके पीछे ultimate cause भगवान है, और भगवान तो मेरे वेल विशर है, तो मेरे साथ जो भी हो रहा है, भगवान की सांक्शन से हो रहा है, तो आपना विजन ब्रॉडर बना दो, फिर आपको गुसा नहीं आएगा, दूसरा solution है कि हमेशा अपने गोल के बारे में conscious रहो, आपका मेन गोल है, गोलो के विरिंदावन, जाना, तो बोलते हैं कि, आपका जो बिगर चीज आपको जो चाहिए, उसको आपको फोकस में रखना है, उसके लिए छोटी-छोटी चीज आपको अब देखो, सम्झोग सकर किसी के साथ में गोल डेश हो गया, जाते जाते, बाएगाम रियेक्शन क्या होता है, जब किसी के साथ डेश हो जाते हो, जो इंडियन स्टाइल अरे अंदे हो बिगर तूम्हे था नहीं देखना हो तो नहीं चाहिए, उम्ने देखानें क्या इवन दो उसके सात में डैस हो गया, युट रॉपरमेश विछ उट्वा इपना जोब अज़ा पहला है, इसका मतलब क्या करना है कि हमारा जो बिगर प्रॉबलम है, उट भी जूब जिए प्रब्लम आप प्रॉबलम आप प्रॉबलम, जो भी ज़ग डिगर प्रॉबलम मेरा इंटर्वी जादा इंपोर्टन इसको डाटना इंपोर्टन नहीं है तो यूड़ बिन सक्सिस्फुल उसी तरह से हमारा विजन होना चाहिए कि फो मी गोलो कर बिंदा बन जाना जाना इंपोर्टन आ अच्छा डिवोटी बनना जाना इंपोर्टन है टिट फोर टाट करना इंपोर्टन नहीं है अधा पर्टिकुलर मुमें तो देन यूड़ ने यूड़ नोट गेंगरी अधर फोर अधर प्रोटन कर लेवा है लाखने है लाग्या है लुग क्यूट परिवोटन है यूग क्यूटन है अधर को लूग हमारी एक्सपेक्टेशन पर खरे नहीं उतरते but there also you have to always introspect कि गलती आपकी भी हो सकती है maybe you have not given the work to the right person maybe he was not capable to be given that work आपने शायद गलत आदमी को काम दे दिया you understand अगर आप इंट्रोस्पेक्ट करोगे तो सम्वेर और दे अधर यू अदर्स्टें कि इसका एक कारण आप भी है it's not that उस परसन ने काम नहीं किया तो उसी का गलती है शायद आपको उसको काम देना ही नहीं चाहया था शायद काम देते समय आपने ठीक से समझाया ही नहीं था शायद वो के बली था फिर भी आपने उसको काम दे दिया so so many problems right just how India में जब अब ड्राइव करते हो to you know those who learn driving sab se paal उनको यह instruction दिया जाता है I don't know is it not as a bolte hai na ki bhai when you drive in India because the traffic sense of people is so poor you have to always leave space for the other person's mistake so agar you have to always leave space for the other person's mistake so agar you have to always leave that space for the other person's mistake so agar you have to always be mentally prepared there may always be some mistake so what is the backup what other arrangements you have to make up other thing is that just say koji abhi meri satat argue kar sata madha ji aap bol raha ki gusa nahi dikhana chahiye ya yeh nahi karna chahiye but whatever in certain situation just say hum office mein kaam karte hai humare neiche hai 20-30 loog kaam karte hai agar hum itne soft ho jayenge to to humare advantage lehenge we have to show some anger to udher koji galti nahi hai it's just that do your role without actually getting inside it yeh bhot important sometime ikdam andher ghus jate hai aur hume uska affect ho jata hai right see gussa karne ka bhi a tariqa hai gussa doesn't always have to be on the top of your voice chillana it's not that it's not that see problem is that we have to get satisfaction with laughing see one time husband and wife were fighting both always fighting so guru ji came to us and said that our this day fighting both of us will not be a solution so guru ji said no no you have to continue fighting तो कंटीनु रखो मिदकीब कंग्हाशन से तो फ्रोटे से चैंज़ करो उसमें एप ज़ुद्धध दोड़े चिला नहीं सकते बुड़े अप फैटिंग करते हो दोजू को आप एक दूसरे से बाते बाट महीं कर सकते हो लेकिन लिखे देना ही मदेगे इस लिए रिक्ते में उसको दो, वो दो दो रोट के यापको देगी तो भीट लिखे लिखे में चाहे भ्रुटं में मजे लिखे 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 करयो अब विद्धे में मजे लिए। था को जिलाएगा, आप चिलाओ तब मजे एगा। अब लोगों जितना बार भी फाइटिंग होगा, वो विजए चिटले के, you are stupid, फिर लिखे के, but you are foolish, but you are, but you are, छोडो यार, कौन लिखता है, हो गया, फिर बुला, स्वामी जी, अब तो हमारे जगडा बंदी हो गया, आमको बोरिंग हो गया, लिखके लिखके जगडा करना, तो ऐसे कोई रूल्स आपके लाइफ में बनादो, आप गुसा करो, but it doesn't have to be shouting, see, मंदिर में भी कभी हो जाता है, कि आप संडे फीस के प्रशादम के लाइन में खड़े हो, आप इतने सिंसिरली खड़े हो, और कुछ लोग आ जाते हैं, एकदम मिडल से आपके चले जाएं आप इसे करने से अच्छा नहीं लगता प्रभुजी, आप ऐसे भी तो बोल सकते हो ना, थोड़ा सा प्यार से बोल दो, कि पीछे आजाए प्रभुजी, ऐसे तो ठीक नहीं न, हम सब भी तो खड़े हैं, बस हो गया, इंसर आप चिला के, रहे क्या है, आप में तो कोई व खालो जो भी है, ओनी सबस्चाह, और से पात के तो खुर्चाह, आप पता हैं, दो ऑसे यूदाति यूदा टोर भी तोड़ीο कमें हैं, क्योंकि आप अभी अभी फाइट करके आये हैं, तो अगर ये भी पूछेगी कि वही चपाती है राइस, एदने वह उसने कुछ भी नहीं किया, वो तो अशनी नॉर्मल पूछ रही है, कुछ भी दे दो, क्यों आप गुस्साएं, क्यों आप प्रिवेस्ली गुस्सा थे, फि लेकिन बोल नहीं सकते हैं, तो मन में रखते हैं, फिर घर जाके वह गुस्सा अपने बीवी पर निकाल देते हैं, अब बीवी को भी बहुत गुस्सा आता है, लेकिन बोल नहीं सकती हैं, इसलिए उस उच्छी कि मुछ पर गुस्सा कि वह काम वाली पर निकाल देती है, का आप लोग ऐसे बोलते हैं कि नहीं माताजी हम अतना गुसा हमारे अंदर में रखते हैं, किसी को कुछ अफेक्ट नहीं करने देते हैं, यह पॉसिबल ही नहीं है। आपके पास जो है आप उसी को डिस्टिबूट कर सते हों। आपके वे नहीं है। यह पुछ आपके बॉसंदा है, कि आप देखाओ, विजय से में बता रही थे के लिएक्ट आपके बेगाए। तो यूवज दो यूर रोल, आप दिखाओ किसी को जैसे अधर दे में बता रही थी कि कभी-कभी जैसे कोई बोलता है कि भी हम गुसा नहीं दिखाएंगे तो लोग हमारा एडवांटेज लेंगे तो मैं नारद मुनी का एक्जामपल दे रही थी कैसे नारद मुनी का वो शिष्य होता है साप नारद मुनी अपने शिष्य को बोलते कि भी तुम लोगों को काटा मत करो फिर एक साल के बाद जब नारद मुनी उस जगह में आते है तो देखते कि साप को सबने इतना बुरी त लेकिन तुम डरातो सकते हो, डराने में कोई प्रोब्लम नहीं, तुम डराओगे ने तो लोग तुमें मारेंगे, तुम डराओ, अपना ऐसे दिखाओ लेकिन मारो मत, तो उसे तरह से, as a devotee, हमें कभी-कभी कुछ situation में थोड़ा सा दिखाना पड़े, but that should be on the level of acting only, अंदर त से जज जो होते है, वो कोट में क्या करते है, उनको आदत होता है न वो, हामर लेके, क्या है वो, order, order, order करते है न, तो एक जज जब घर जाता है, तो फिर डाइनिंग टेबल पर शुरू करता है, उसकी बीवी को order, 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 अब घर पर बीवी को order कर सकते है, क्या कर सकते है, हां request, मैंने नहीं बोला I have not I am just asking on your own you said request request कर सकते, order नहीं कर सकते you have to close your role there only जहां पे आपको जो role है आपको वो आलन करना the other thing that can help you to come out of anger is introspection अपनी thoughts को observe करो मुझे किस तरह के thoughts आ रहे है और जैसे कोई बुरा थोट आपको दिखाई देता है उसको इमीरेटली निकाल के बाहर फेकना है sometimes हम चीजों को प्रोक्रास्टिनेट करते है ठीक है बाद में सोचेंगे उसके बार में अरे मुझे अगर कोई बुरा विचार आ गया तो क्या हुआ किसी को तो पता नहीं चला कि मुझे व बुरा विचार आया मैंने तो किसी को एक्सप्रेस नहीं किया तो मेरे अंदर में रहे गया it's not not true अगर आपके पास में वो बुरा विचार है वो scanner में तो आएगा ही बुरा विचार एक से दो मुल्टिप्लाइ होगा दो से तीन मुल्टिप्लाइ होगा वो हर चीज को पुल्यूट कर देगा बुरा विचार लेके you can't go on the other side जहां हम जाना चाहते है जिस तरह से ज़से कभी-कभी न जब हम एरपोर्ट के लिए बैक पैक करते है कोई कोग है कुछ कूल रिंग है डाल दो किसको पता चलेगा बैक के अंदर लेकिन पता तो चलता है क्योंकि बैक स्कैन होता है और स्कैन में पता चल जाता है कि आपने कोग का बॉटल लिया है आपने मिलक शेक लिया है सब कुछ स्कैन होता है और फिर क्या होता है सब कुछ वोलोग निकाल के बाहर फेक देते हैं, उसी तरह से हम भी जब गोलोग विरिंदा बन जाते हैं, हमारा पुरा स्क्यानिंग होगा, क्या बुरे विचार है, क्या-क्या इसमें प्रॉब्लम्स है, तो वहां तक क्यूं रुकेंगे, फिर से हमारा रिजेक्ट होगा, अभी से उस थौट्स को निकाल के बाहर विखना है, इंट्रोस्पेक्षिन भग्ति जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत मदद करता है, बिक इंट्रोस्पेक्षिन टब ही आता है विन यू आर्ट अलर्ट इसमें, आपको गुस्त नहीं आएगा, आफ्टर अट्र ल Unconsciously, जब आप जागुरुत नहीं हो, तब ही गुसा आता है, अगर आप कंटिनुसली आपके थौट्स को मॉनिटर करो, तो गुसा नहीं आएगा, इंट्रोस्पेक्शन करो, अलर्ट रहो, और राइट चीज़ पर फोकस करो, राइट चीज़ पर फोकस करना, कभी-कभी हम, हमारा फोकस ही गलत दिशा में है, एक अदमी एक उफिस में जॉइन हुआ, मैया नया, फर्स दे ऑफिस, जब आया, तो लेट से आया, चाड़े ग्यारा बारा बजे, तो बॉस ने बोला, तुम कल जॉइन हुए, आज तुम लेट आगे, बोला, नो सर्, यस्टरे आइड डिड ओवर टाइम, रात को बारा गया बारा बिशे तक काम कर रहा था, मैन तो तुमको कया दिया ही नही×त कर बारा बज तक उफिस में क्या कर रहे थे, मैं तो युप्ट को ने आपको पता नही Ark एक दम पर्फेक्ट है। इस इस्टुबिड, यूर फोकस इस उन दे रॉंग प्लेस, राइट, एक चीज जब गलत होती है, तो उसके साथ में सारी चीज़े गलत हो जाती है। सुबे зад-सरो विदिडिक, बटन बंकरतीा है अब के साथ का चाँँर, अगर फिरस्ट बटन रॉंग हो जाता है ना, आप बेशक ओटन लगाओ तो शारे बटन रॉंग हो जाता है। सबकोछ ठीक हो जाता है। Sometimes, आपका focus अगर गलत जगह पे हो, आपका strength, आपका mind, आपका energy and time, अगर आप गलत जगह पे लगा रहे हो, तो सब कुछ गलत ही होने वाला है. Other thing is that, कभी-कभी हम चीजों को बहुत जादा जादा खीचते हैं, elastic के जैसे, जैसे suppose अगर कोई घटना घट गई, आपको किसी पर गुसा आगया, किसी को आप पर गुसा आगया, दोनों की अनबन हो गई, चिला चिली हो गई, अब आपको क्या करना चाहिए? उस घटना को वह यह हुआ था, यह हुआ था, यह हुआ था, बार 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 उस घटना को दोर आते रहोगे, उसमें भी क्या होता है, आपके सबकॉंशिस माइन पुरा पोल्यूट हो जाता है, तो चीजों को लॉंग खीचना नहीं है, उसको शॉट में उधर ही खतम कर देना है, तारीक के बाद तारीक, तारीक के बाद तारीक, अप इसको जस्तिफिकाशन तो उसके, just go for out of court settlement, you just go and accept, I'm sorry and then finish it, so यह चीज एका पकर सकते हो, जस्से आपका गुसा कम हो सकता है, other thing is, perception of things, जैसे, sometimes your perception of looking at things is different than the other person's perception उसमें आपको misunderstanding हो जाती जैसे एक मदर इनला को always complain था कि उसकी दौटर इनला घर नीट नहीं रख रही है always complain हमेशा आपने बेटे को बोलती थी कि नो your wife is not keeping the house clean अब उसका बेटा एक दिन Sunday था घर पे था उसने पूरा घर चेक किया अब बोला घर तो पूरा नीट और क्लीन है फिर भी ममी बार बार क्यों कंपलें करती है अब उसको एक आइडिया आया जब उसकी मा बात्रूम में गई नहाने के लिए then he went and checked her mother, his mother's spectacles अब उसने देखा कि spectacles में धूल थी साफ नहीं था, डस्ट था और इसलिए अवरी ताम शी उसने फिल के घर कितना डिर्टी है so what he did immediately he took a cloth and cleaned the spectacles and the moment she came back after taking bath and she put her clean spectacles she immediately started saying no she started keeping the house so clean now she has changed, she has improved so what has happened actually sometime there is a problem in you लेकिन आप दूसरों को problem समझते हो so it's like your perception of looking at things so उसके भी आपको you have to be little clear and try to see things from the other person's point of view अगर आप इसको भी अपना होगे sometimes maybe you are right and the other person is also right it's just that his say for example like the number 9 see आप नमब नाइन को अगर नीचे खीचो तो आपको नाइन दिखता है लेकिन सामने बाले परसंट को आपको दिखेगा actually वो परसंट भी correct है और आप भी correct हो it's just the way from कौन से अंगल से वो परसंट उस चीज को देख रहा है so you can work on that the second thing is that when you get connected to the higher consciousness when you get connected to Krishna then the other things gone हो जाती है छोटी हो जाती है for example अगर आप किसी बड़े बिल्दिं के सामने जाके खड़े रह जाओ तो बिल्दिंग बहुत बड़ा लगता है लेकिन जब आप फ्लाइट पर बैठते हो और जब वो फ्लाइट आकाश पर उड़ता है तो फिर वो बिल्दिंग आपको बहुत चोटा लगता है when you get connected to higher consciousness आप प्रिशन के साथ जूड जाते हो तब बाकी हर चीज बहुत गॉन हो जाती आपके लाइफ में आपका विजिन बहुत ब्रॉड हो जाता है चीजों को देखने का सी एक चोटा बच्चा अपना ग्राइट मदर के पास बैठा हुआ था ग्राइट मदर एक स्वेटर निटिंग कर रही थी और जब हो रूट कर देखा तोषी जाइव लुए को स्वेटर निटिंग कर तैन इस्वेटर निटिंग हरूए लुए निटिछ स्वेटर निटिड और जगा जाकर निटीऊ हरुए हरूए लुए लुए लिए दिखर kita की अए philosophies जब आप उपर से देखते तो आपको पूरा दिजाइन दिखाए देता है sometimes we see things with our limited senses, with our limited perception of looking at things और हमें वो चीज़े समझ में नहीं आती है but when we get connected to higher consciousness and sometimes in for that matter even when we get connected to our guru in that matter who may be having a better vision of looking at things, a broader vision of looking at things then he or she can help us to look at things that way so sometimes in our life or situation we can always take help because they may see it in a different way they may see things with a bird's eye you know, when you look at things, you look at things in front of you but when a bird sees the things, a bird can see the whole thing you know, like you see a master plan, when you draw a flat wet drawing, you will show a whole master plan here in the living room, here in the living room, here in the living room but you can only see the house, sometimes when you get connected to senior devotees, guru, sikshaguru, dikshaguru, higher consciousness that may also help in controlling your anger and your emotion and last thing, I'll say this and end it here clear your accounts in this lifetime I'll tell you about this, I'll tell you about this I'll tell you about this, like sometimes when we come to someone or when we get angry with someone, because we have no karma there is no karma, there is no karma, so when we come to this life when we come to this life, when we come to this person, we need to love it we need to love it, we need to love it, that particular person we need to love it, we need to love it, we need to love it, because we have something wrong with it, that person is behaving like this, that person is behaving like this so that we need to love it in this life, we need to love it, now we need to love it next life, we need to carry forward it, I have to give you a lot of examples I have given you, if you are sitting in a meeting, you are sitting in a meeting and you have been angry with each other and the meeting will end abruptly and then next time, when the meeting is sitting when the person is sitting again then you have to be angry with each other because your previous meeting had to be angry with each other and this new meeting also starts with anger and this cycle continues but in this particular meeting if you have to be angry with each other and if you are happy with each other you will end the meeting and have to be happy and if you have to be happy note if you are meeting end then next life when the meeting starts you will start it with a fresh note but we are not doing it we are carrying forward it and you know when it is carried forward in accounts when it is carried forward then it is also the interest of it we don't need to carry forward the balance we need to carry forward the balance which is our problem वेर है, प्रॉब्लम है, उससे शमा मांगनी चाहिए, उसको और प्यार देना चाहिए, उसके साथ और क्यारी फॉवर्वड नहीं, see, unless and until you really want to see this person's face again and again every life, see, already you are frustrated this life, कि इस person के साथ प्रॉब्लम हो रहा है, और आप उसको सॉट आउट नहीं करना चाहरे हो, you are trying to avoid it, अभी यह continue होता रहेगा, उसके बदले में जिसके साथ प्रॉब्लम होता है, go ahead and ask forgiveness, and ask forgiveness, उस परसन से शमा मांगो, उस परसन से शमा मांगो, कभी-कभी उसमें भी हमारा यहो बीच में आजाता है, मेरा यहारा, मेरा त।ु गल्ती है ही नहीं, गल्ती तुम्हारी नहीं है, पर ьखवान के पास तुम जाना चाहते हो, you want to go back to Krishna, गल्ती तुम्हारी है ही नहीं, फिर भी तुम जाके माफी मांगो, तुम जाके माफी मांगो, कभी-कभी हम दूसरों पर दोश देने के लिए तयार रहते हैं, कुछ भी हमारे साथ हो, इसकी गलती है, उसकी गलती है, मुल्ला नसरुदीन किसी के घर में चोरी कर रहा था, पुलिस ने पकड़ लिया उसको, कोट में हाजिर हुआ, जज ने बोला, कि देखो तुम ऐसे चो तुम बोलता है, सर मेरी गलती है ही नहीं, गलती तो आइसक्रीम वाले की है, पुल्ला चोरी तुम ने की, इसमें आइसक्रीम वाले की क्या गलती है, पुल्ला सर आइसक्रीम वाला पार्क के पास खड़ा था, आइसक्रीम देखके मुझे खाने का दिल किया, मैंने एक नही मुझे पकड़ लिया, तो गल्ती तो आईस्क्रिम वाले की है न, मेरी गल्ती कहां है, यह हमारी लाइफ की स्टोरी है, हम इसको उसको इसको इसकी गल्ती है, उसके गल्ती तुम्हारी है, तुम चोरी करने गए थे उसमें इसक्रीम बाले का क्या रोल है यह हमारा प्रोब्लम है हम इतनी एक्सपर्ट है दूसरों के उपर में ब्लेम देने के लिए इसके बज़े से हमारा प्रोब्लम है उसके बज़े से हमारा प्रोब्लम है हमें इंत्रोस्पेक्शन करना चाहिए, तहां करती है, जैसे Jeeva Goswami बहुत अच्छे बोलते है, all these good people in this world are forced to behave badly with you because of your previous karma. Jeeva Goswami बोलते हैं, दुनिया में सारे बहुत अच्छे हैं, लेकिन तुमने इतने बुरे कर्म किये हैं, because of which these good people are forced to behave badly with you. तो यह बात भी हमें जभी भी गुसा आएं, किसी पे भी गुसा आएं, हमें यह बात याद रखनी चाहिए, my karma, my fault, my karma, my fault. अगर यह कुछ सुत्र अगर हमारे जीवन में हम लेके चले, तो we can avoid so many things, we can avoid making offenses to other Vaishnavas, you know, and we can, see, this dunya में, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है Vaishnava Prat, अगर आप पाप करते हो, तो Krishna तो बोलते है ना, कि मैं सारे पाप से आपको मुक्त कर दूंगा, सर्वधर्मान परित्यज्य, मामे का मशरम नंबर जा, अहम्त्वम सर्वपापे भ्यो, मोक् अगर मेरा पास कोई surrender कर दे, तो मैं सारे पाप से मुक्त कर सकता हूँ, लेकिन अपराद से मुक्त नहीं कर सकते भगवान, अगर हम किसी वैश्नयों के ऊपर में अपराद करे, तो उससे तो भगवान भी हमें मुक्ती नहीं देख सकते, दुर्वासब मुनी ने जब अंब के तरफ अपराद कर लेते हैं, फिर शमा मांगना तो दूर, और दसो लोगों को फोन करके बताते हैं कि इसने ऐसा किया, इसने ऐसा किया, और और भी अपराद को multiply करते हैं, लेकिन करना क्या चाहिए, जिस भक्त के साथ हमारा अपराद किया है, हुआ है, उसके पास जाके उससे शमा मांग लेनी चाहिए, मैं आज यहीं पर खतम करूँगे, आने वाले रविवार को, कोई और टॉपिक लेंगे, एक पांच मिनिट टाइम है, अगर किसी को भी कोई प्रश्न है, इस बारे में तो पूछ सकता है, उसके बाद खतम करेंगे, येस, येस, गोलो का वरिंदावन, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, गोलो का वरिंदावन में सिर्फ आनंद है, there is no problem, that's why you see वाई कुंथा, it's called वाई कुंथा, कुंथा means problems, anxiety, वाई कुंथा means where there is no problem, so, गोलो का वरिंदावन का रिफ्लेक्शन ये है, जब रिफ्लेक्शन होता है, कोई चीज तो उसका उल्टा दिखाएदेता, आइना में देखो, right left, left, right, दिखाएदेता है, वहाँ पे old age, birth, disease, नहीं है, येहाँ यहाँ पे birth, old age, disease, है, death है, वहाँ नहीं है, वहाँ नहीं है, वहाँ कोई problem नहीं, यहाँ पे problems है, so once you go there, नहीं, वहाँ पे जन्म भी नहीं है, वहाँ पे जन्म भी नहीं है, because actually, जन्म, see, यहाँ पे भी हमारा भी तो जन्म नहीं हो रहा, actually, because हमा, soul की नदेथ होती है, नद बर्थ होती है, apparently दिखता है बर्थ होता हुआ, it's just that, अप्यर हो रहे हम, and फिर अगें, इस बोड़ी को निकालके, हम डिसेपेर हो जाते हैं, फिर हमें कोई और बोड़ी मिल जाती है, लेकिन वर्थ है सच है ही नहीं, क्योंकि soul का death है ही नहीं, we are all permanent, okay, last Anup का question लेके खतम करेंगे, बोलो, साधना हमपर होती है, तब गुसा आता है, ये गुसा होना अच्छा है ये खराब, it's a very loaded question, because साधना खराब होने का कारण अब किसको समझ रहे हो, that is very important, कभी-कभी आप बोलते हो कि साधना मेरी खराब हो रही है, क्योंकि बच्चा इस्ट्रब कर रहा है, साधना मेरी खराब हो रही है क्योंकि मेरी बीवी, मेरी बेटे को ठीक से देखती तो मैं अच्छा से चांटिंग करता, तो फिर ये गुसा अच्छा वाला गुसा नहीं है, यूंकि actually साधना नहीं हो रही उसका गुसा नहीं है, आपको गुसा है कि मैं जिस तरह से चीजे चाहता हूँ, वैसे क्यों नहीं हो रही है, घर सब ठीक होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, चांटिंग के लिए टाइम होना चाहिए, मुझे कोई disturbance नहीं होनी चाहिए, तो ये आप किसी और को फोकस कर रहे हो, अगर गुसा आपको अपने आप पर आ रहा हो, कि अरे वहां है मैं सो लेजी, अगर बच्चा उड़ जाता है, डिस चाप करता है, मैं एक घंटा जल्दी उड़ जाता, तो मेरा चांटिंग हो जाता, या मैं ऐसा कर लेता, तो हो जाता, अगर अपने आप पर गुसा आता हो, तो वो ठीक है, लेकिन सादरा नहीं हो रही है, उसका गुसा दूसरे पर आता है, तो ठीक नहीं है. बहुत सारे चीज़े हैं, अभी के कर्म है, भगवान की इच्छा है, काला है, इसमें बहुत सारे चीज़े हैं, पूर्वा के कर्म है, अभी के कर्म है, भगवान की इच्छा है, काला है, यह सारे चीज़े हैं, तो आप किसी का फॉल्ट नहीं दे सकते हैं, कि मेरे पूर्वा कर्म है, उनली एक्स्लूसिवली, या तो यह इसी, नहीं, अभी कर्म है, तो आप को अंदर से गुसा नहीं होना है, तो आप को अंदर से गुसा अभी कभी बच्छों को डाटके बोलना पड़ता है, ए, होमग करो, या teacher है, आपको बोलना पड़ता है, कम on, keep silence, it's not that you are getting angry, it's just that that's your duty at that moment, और आपको थोरा सा दिखाना पड़ता है, but it's not that you are actually getting angry और आप एक्दम हिल जारह हो, right, you understand, see, guru गुसा कर सकते है, teacher, maa, baap, यह सब इनको अलाओड है, गुसा करना, अगर आप ऐसी responsible position में हो, आप किसी के mentor हो, आप किसी को ठीक करना चाहते हो, भगवान, यह सब इनको अलाओड है, बिना कारन के हमें गुसा नहीं दिखाना चाहिए, where you just want to show your strength, यह आपनी सुप्रीमेटी बताना चाहते हो, by showing anger is not the right thing to do, yeah, take care, we'll end it here, thank you so much, Krishnachendra Bhagawan की जै, Śrila Prabhupad की जै, Krishnah, Krishnah, Krishnah lagi, sab Krishnah.